नमस्कार सुजस इस्पेशल बुलेटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ श्वीनी स्रोही आज हम बात करेंगे राजीव गांधी ग्रामीन ओलंपिक में महिलाओं की भागीदारी की और देखेंगे ग्रामीन ओलंपिक खेलों में दमखम दिखाती महिलाओं की रोचक तस्वीरें देश में पहली बार ग्रामीन ओलंपिक खेलों का आयोजन राजिस सरकार की ओर से करवाया जा रहा है इन खेलों के माध्यम से जहां ग्रामीन शेत्रों की खेल प्रतिभाओं को सामने लाया जाएगा, महीं ग्रामीन शेत्रों में खेलों का आधार भूत धाचा भी विक्सित होगा। खिलाडियों का बहतरीन प्रदर्शन देखने को मिल रहा है इस खेल आयुजन में महिलाएं भी अपना दमखम दिखा रही है राजीव गांधी ग्रामीन ओलंपिक खेलों को लेकर महिलाओं का उत्सहा देखते ही बन रहा है प्रदेश भर से खेलों में भाग लेती महिलाओं की हैरत अंगिज तस्वीरें सामने आ रही है कहीं महिलाएं हातों में होके स्टिक लेकर गौल दागती हुई दिखाई दे रही है तो कहीं खोखो और कबड़ी खेलती दिखाई दे रही है ओलम्पिक खेलों में हर तरफ महिलाओं की भागीदारी से रोमांच बढ़ गया है सीकर जिले से रोमांच उत कर देने वाली तस्वीरे सामने आ रही है जहां महिलाएं घुंगट में होकी का मुकाबला खेलती दिखाई दे रही है खेल के मैदान में जहां महिलाएं आगे दिखाई दे रही है वही राजस्थानी, संस्कृती और परंपरा से भी सबका मन महुलिया है देखिए ये रोचक नजारे सवाई माधवपुर में भी छात्राओं और महिलाओं की टीम के बीच कबड़ी का कड़ा मुकाबला देखने को मिला राजसमंद में महिलाओं ने खोको के मुकाबले में पूरे उच्साह के साथ भाग लिया प्रताबगर जिरे की सुहागपुरा पंचायच समीती के सेमलिया में महिलाओं ने कबड़ी खेल कर उतकरश्ट प्रदर्शन किया जोरान महिलाओं ने आदिवासी पारंप्रिक नरत्य दागली की प्रस्तुती भी दिए कर दो कर दो कर दो कर दो दौसा में भी महिलाओं ने कबड़ी के मैदान पर दमखम दिखाया तो वही करकेट के मैदान पर बल्ला घुमाते हुए भी नज़र आई सुझे से स्पेशल बुलेटिन में फिलहाल इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकाद तब तक के लिए नमस्कार वही करें आपसे ए रहालाएघ्या तो दिखाया तक के लाओाद तक के लिए पार वही नमस्कार यहाल दो दूल से था रहालाएष नमस्कार